मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा बच्चों को बेहतर शिक्षा मिल सके, इसके लिए हर समय नित नए प्रयास किए जा रहे हैं। बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल सके, बेहतरीन टेक्नोलॉजी का प्रयास दिया जा रहा है। प्रत्येक विद्यालयों में शिक्षक अच्छे से बच्चों को शिक्षा दे सकें, लगातार उन्हें प्रशिक्षित किया जा रहा है। उसी क्रम में आज हम पहुँचे हैं सीधी जिले के जनपद शिक्षा केंद्र सिहावल भवन में, जहां पर काफ़ी दिनों से अगर बात की जाए विगत एक माह से, तो यहां पर जनपद अंतर्गत जितने भी संकुल केंद्र हैं और उनके अंतर्गत जितने भी प्राथमिक व माध्यमिक विद्यालय संचालित हैं, सभी के शिक्षकों को एवं अतिथि शिक्षकों को यहाँ पर प्रशिक्षित किया जा रहा है। हम सीधे बात करेंगे प्रशिक्षक डॉक्टर शशिकांत शुक्ल से कि इस पूरे प्रशिक्षण कार्यक्रम का क्या उद्देश्य है, आने वाले समय में इसका क्या परिणाम होगा और ये शिक्षक जब अपने विद्यालय में प्रशिक्षण प्राप्त करके जाएंगे तो कैसे बच्चों का भविष्य गढ़ेंगे। डॉक्टर साहब, इस प्रशिक्षण का उद्देश्य?
जी धन्यवाद द्विवेदी जी। ये वर्तमान में जो हमारा प्रशिक्षण संचालित है, राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा सभी जिलों के सभी विकास खंडों में आयोजित है। हम लोग राज्य शिक्षा केंद्र से प्रशिक्षित मास्टर ट्रेनर हैं। यह प्रशिक्षण मुख्यतः दो बिंदुओं पर है। फर्स्ट है हमारा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 और सेकंड इसका जो उद्देश्य सक्रियता के संबंध में है। हमारे शिक्षक साथी अपने विद्यालयों में जा करके विद्यार्थियों को इस तरह से शिक्षण प्रदान करेंगे सभी विषयों में कि वह सक्रिय होकर के अच्छे से उनका अधिगम हो सके और एक अच्छा लर्निंग आउटकम्स आ सके।
शिक्षा नीति 2020 जी। इसका कितना प्रभाव अपने?
बिल्कुल, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 अभी जो उसका इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है, 29 जुलाई 2020 को पूरे भारत देश भारत सरकार के द्वारा लागू कर दी गई है। इसके पहले 1986 हमारी नीति थी। इस नीति में कुछ ज़्यादा अपेक्षाएं हैं। देखिए, ऐसा है द्विवेदी जी की जब 2015 को संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा एक बैठक आयोजित की गई और वह सत्रहवीं बैठक थी, उसमें सत्रह एजेंडा थे। वह एजेंडा थे 2030 सतत विकास हेतु एजेंडा के लिए ऐसे सामान्य बैठक बुलाई गई थी। उसमें एक विकास लक्ष्य निर्धारित किया गया था, उसमें था समावेशी एवं न्यायसंगत गुणवत्तायुक्त शिक्षा देने के लिए और ऐसी शिक्षा सुनिश्चित हो जिसमें सभी को सीखने का अवसर मिल सके। इस नीति में पूरा प्रयास किया जा रहा है कि एक कोई भी हमारा विद्यार्थी शिक्षा से अछूता न रहे, चाहे वह छोटा हो, चाहे वह पिछड़ा हो, चाहे किसी भी कास्ट का हो, किसी भी संप्रदाय का, किसी धर्म का, धनी हो, गरीब हो, कुछ भी हो, उसको हम शिक्षा से वंचित नहीं रखेंगे। पूर्णतः इसकी कोशिश की जाएगी। उसी के परिप्रेक्ष्य में पूरी मंशा उसी पर आधारित है और उसके कुछ अपेक्षाएं भी हैं, प्राथमिकताएं हैं। जैसे प्राथमिकताओं में एफएलएन को लिया गया है, फाउंडेशनल लिटरेसी न्यूमरेसी को लिया गया है और शिक्षकों से अपेक्षाएं हैं कि पाठ्यक्रम हमारा एनईपी के अनुसार जो स्कूल में निर्धारित रहेगा और बहुत सी बातें हैं, जैसे कि मान लीजिए कि शिक्षक, शिक्षण का उद्देश्य केवल नहीं है कि एक शिक्षक अपनी केवल विषय का ही शिक्षण करें, सामाजिक, नैतिक और भावनात्मक विकास भी होना चाहिए। इन सभी बातों पर पूर्ण रूप से पूरा ध्यान दिया जा रहा है शिक्षित करने के लिए।
कैसे यह बच्चों को जाकर कैसे पढ़ाएंगे,
बिल्कुल, यह एक प्रवृत्ति पर आधारित है। शिक्षण और प्रशिक्षण में बहुत सा अंतर है। शिक्षण नॉलेज बेस्ड होता है और प्रशिक्षण में स्किल बेस्ड होता है। यहाँ पर हम मेथडोलॉजी की बात कर रहे हैं कि कक्षा में किन प्रविधियों के द्वारा अपने विद्यार्थियों को विषय वस्तु की अवधारणा को हम स्पष्ट करेंगे। कहने का तात्पर्य यह है कि ईच एंड एवरी स्टूडेंट है यूनिक क्वालिटी, उनकी समझने की भी क्षमता अलग होती है। हम विभिन्न प्रकार से माध्यम से समझाने की भी कोशिश करते हैं। किसी विद्यार्थी को किसी कारण से केस स्टडी के द्वारा ये सब बातें बाहर की ओर आती हैं। मान लीजिए कि समझने में कोई समस्या आ रही है, किसी अवधारणा को नहीं स्पष्ट उसको हो रहा है अच्छी तरह से, तो हम किन दूसरी प्रविधियों के द्वारा, इसमें कुछ तकनीकों की चर्चा की गई है, कक्षा में प्रभावी चर्चा भी है, प्रभावी दिशा निर्देश भी है, और उसके साथ साथ हम प्रभावी प्रश्न कैसे पूछें, समझ की जांच कैसे करें, चेक फॉर अंडरस्टैंडिंग, इन सब बातों को लेकर के प्रभावी रूप से किस तरह से अधिगम हम अच्छी तरह से विद्यार्थियों में ला सकें।
कितने दिनों से प्रशिक्षण चल रहा है?
हाँ, ये प्रशिक्षण विगत एक महीनों से लगातार जारी है, कई चरणों में है। पाँच दिवसीय होता है, एक चरण में लगभग दो कक्ष निर्धारित रहते हैं, चालीस शिक्षकों का कक्ष बनाया जाता है, चालीस चालीस शिक्षक इसमें हैं, और ये हमारा पांचवा चरण है, तो लगभग ये अंतिम चरण है और सभी हमारे माध्यमिक शिक्षक प्रशिक्षित हो चुके हैं।
यानी ये माना जाए कि लगभग आपने 400 शिक्षकों को प्रशिक्षित करके यहाँ से विद्यालय के लिए भेज दिया है।
जी बिल्कुल बिल्कुल,
कितना सुखद असर देखने को मिलेगा?
बहुत अच्छा लग रहा है, हमारे शिक्षक बहुत प्रसन्न हैं और परिणाम बहुत अच्छा इसका आएगा। इसका जो इम्प्लीमेंटेशन होगा, पहले भी करते थे, लेकिन यह एक उनमें व्यावसायिक उन्नयन की तरह है, एक मोटिवेशनल ये जो है तो इसमें बताया जा रहा है इस पूरी ट्रेनिंग में कि पूर्ण रूप से जागृत भाव से जा करके और इन प्रविधियों के माध्यम से पूरा प्रयास करेंगे। और जो कहीं भी मान लीजिए कि किसी विद्यार्थी को कहीं भी असहजता महसूस हो रही है, वह उतना सीखने के लिए तत्पर नहीं है, तो समाज में भी अभिभावकों को भी जागृत किया जाएगा और विद्यार्थियों को भी इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन के माध्यम से शिक्षा का क्या महत्व है, पूर्णतः प्रयास किया जा रहा है कि प्रत्येक हमारा विद्यार्थी स्कूल में जो निर्धारित पाठ्यक्रम है पूर्ण रूप से उसको ग्रहण करे, प्राप्त करे और शिक्षित हो। हाँ, इस बैच में गेस्ट टीचर को भी बुलाया गया है, इसलिए कि वो भी हमारे विद्यालय के एक शिक्षक हैं, अतिथि शिक्षक ठीक है, एक व्यवस्था के तहत हैं, लेकिन एक जिस पीढ़ी को पढ़ा रहे हैं, जिस कक्षा को पढ़ा रहे हैं, तो उनको भी प्रशिक्षित किया जा रहा है, वो भी इस मेथडोलॉजी से परिचित हों। तो पूर्णतः हमारा राज्य शिक्षा केंद्र का प्रयास है कि अतिथि शिक्षक को भी प्रशिक्षित किया जाए और इस बैच में अतिथि शिक्षकों को भी बुलाया गया है और कोई भी शिक्षक नहीं छूटे हैं, सभी शिक्षक यहाँ पर प्रशिक्षण ले रहे हैं।
आवासीय है या गैर आवासीय?
हाँ, व्यवस्था तो आवासीय की नहीं है और जो कुछ भी व्यवस्थाएं हैं राज्य शासन के द्वारा निर्धारित हैं तो आपके आदेश में लिखा हुआ है और वो आपके सीधे खाता में दे दिया जाएगा, जो सामान्य सी व्यवस्था है, और सभी अपने घर से आते हैं प्रशिक्षण में।
चलिए, कहाँ है मिश्रा जी?
सुरेंद्र कुमार मिश्रा। यहीं एम एस गिरुआ में।
गिरवा में है। कब से आप यहाँ प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं?
तीन दिवस हो गया, तीसरा दिन है।
तीन दिवस है। कितने दिन का है?
पाँच दिवसीय है।
हम्म, क्या क्या सीखा आपने?
यही राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस के बारे में प्रशिक्षण दिया जा रहा है कि जिससे छात्रों का सर्वांगीण विकास हो सके।
हम्म, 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 हम्म,
इसी नीति पर चर्चा चल रही है। अभी दो दिन का और प्रशिक्षण बाकी है।
हम्म। कितने छात्र?
रामचंद्र शुक्ल जी बघौर निवास ग्राम है।
हम्म, किस विद्यालय में पढ़ाते हैं?
व्यवहार खाड़ बघौर संकुल अंतर्गत
हम्म, कौन से विद्यालय है? मतलब प्राइमरी है, मिडिल है?
एम एस व्यवहार खाड़।
हम्म, कितने बच्चे हैं?
छः से आठ में लगभग पैंतीस बच्चे।
हम्म, कौन से विषय आप पढ़ाते हैं?
इंग्लिश।
इंग्लिश पढ़ाते हैं।
मेरा नाम शिप्रा मिश्रा है।
कहाँ पर आप पदस्थ हैं?
माध्यमिक शाला कड़ियार में मैं माध्यमिक शिक्षक विषय गणित पद पे पदस्थ हूँ।
हम्म, बर्थ प्लेस कहाँ है आपका?
बर्थ प्लेस मेरा रीवा है।
रीवा है।
जी।
अच्छा, काफ़ी चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ता होगा। आप वहाँ से प्रशिक्षण लेने के लिए यहाँ आती हैं। मातृशक्तियों को आप क्या कहेंगी जो काफ़ी चुनौती स्वीकार करती हैं और कभी-कभी नहीं आ पाती हैं प्रशिक्षण में कतिपय कारणों से, क्या संदेश देंगी आप उनको?
जी। जी। वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही हैं, अपने अपना मतलब एक घर की ज़िम्मेदारी भी संभाल रही हैं, साथ में वो एक इस प्लेटफॉर्म पे भी कार्य कर रही हैं, एक बराबरी के साथ अपनी पूरी शक्ति के साथ। कभी कभी कुछ जिम्मेदारियों के चलते अगर वो कहीं पे उपस्थित नहीं हो पा रही तो बराबर उस चीज़ के संदेश को वो किसी दूसरे के द्वारा भी जान के अपने आप को अपडेट रखने की कोशिश कर रही हैं और करती आ रही हैं। आजकल की भी महिलाएँ एक बराबर कोशिश कर रही हैं अपने वर्क प्लेस में अपना परफॉर्मेंस इम्प्रूव करने के लिए।
माध्यमिक शाला आपने बताया ना, माध्यमिक शाला कौन से विषय आप पढ़ाती हैं?
जी। विषय गणित है मेरा।
गणित आप पढ़ाती हैं।
जी।
कब आप पदस्थ हुई हैं वहाँ पर?
इस साल मेरी सितंबर में जॉइनिंग हुई है।
अच्छा, अभी पदांकन हुआ है।
जी जी।
अच्छा, कैसा अनुभव है शिक्षण शिक्षा विभाग का अभी तक का?
बहुत बहुत अच्छा है।
हम्म,
बच्चों को हम पढ़ा रहे हैं, जो जो भी हमने सीखा है वो हम आगे उसी चीज़ को स्थानांतरित कर रहे हैं बच्चों के को पढ़ा करके और उनके उनके भविष्य के लिए आगे हम अपना कुछ योगदान दे रहे हैं। इससे अच्छा अनुभव तो कुछ हो ही नहीं सकता शिक्षा विभाग में।
आप यहाँ पर प्रशिक्षण प्राप्त करने पहुँची हैं, कितने दिवस का यह प्रशिक्षण है?
जी। पाँच दिवसीय है।
पाँच दिवसीय। आज कौन सा दिवस है?
आज तीसरा है।
तीसरा है।
जी।
तीन दिन में कितना अनुभव मिला आपको?
तीन दिन में हमारी जो शिक्षण शैली है उसमें सुधार करने के लिए काफ़ी कुछ यहाँ पे डॉक्टर शुक्ला जी से बहुत सारे पॉइंट्स बताए गए और हम लोग सीखे भी हैं और ये उम्मीद भी है मतलब आगे जाके हम क्लासेस में जब पढ़ाने जाएँगे तो बच्चों को भी इन्हीं शैलियों से पढ़ाएँगे और उसका आउटकम जो हमें मिलेगा बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा और हम अपने पढ़ाने की शैली को भी सुधारेंगे और इसके हिसाब से अपडेट करेंगे। जो ट्रेनिंग हमें दी जा रही है ये इसी व्यवस्था के अनुरूप दी जा रही है कि जो हम जैसे जिस स्किल में पढ़ाते आ रहे हैं बस उसमें थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट और कर लें और उन पॉइंट्स को ध्यान में रख के अगर हम क्लास में पढ़ाएँगे तो ज़रूर उसका आउटपुट हमें बहुत अच्छा मिलेगा और बच्चों के शैक्षणिक स्तर में भी सुधार होगा।
ये देखा जाए कि तब के समय में और अब के समय में टेक्नोलॉजी काफ़ी आगे हो गई है।
जी।
टेक्नोलॉजी का कितना हम लाभ बच्चों को दे सकते हैं?
टेक्नोलॉजी के थ्रू हम कोई भी वीडियो ऑडियो प्रेजेंट करके उनको ज़्यादा अच्छे से समझा सकते हैं। विजुअलाइजेशन उनके दिमाग में बहुत अच्छा हो सकता है। जो चीज़ हम कहानियों के द्वारा एक्सप्लेन करते हैं, पहले के ज़माने पे हम कहानियों के द्वारा एक्सप्लेन करते थे या अपने व्यवहारिक अनुभव बता करके बताते थे। हमारे टीचर मास्टर जो भी हैं, व्यवहारिक अनुभव वो हमें बताते थे अपने शब्दों के द्वारा। आज की डेट में हम उस चीज़ को चलचित्र यानी मोबाइल फ़ोन हो गया या जो भी हमारे पास टेक्नोलॉजी उसका यूज़ करके हम उनको दिखा सकते हैं। डायरेक्ट क्लासरूम में बैठ करके हम किसी भी देश के किसी भी जगह के बारे में एक विजुअलाइजेशन उनके दिमाग में डाल सकते हैं प्रेजेंटेशन के थ्रू। इसका बहुत बड़ा इफ़ेक्ट पड़ता है। बच्चे क्लास में बैठ करके कहीं भी जा कर के घूम घूम के मतलब उस चीज़ का अनुभव प्राप्त कर सकते हैं, सिर्फ वो टेक्नोलॉजी के माध्यम से।
सर विनय कुमार तिवारी सर।
कहाँ पर आप पदस्थ हैं?
मैं government higher secondary school Hatwa Khas में हूँ सर।
हटवा खास में हैं आप।
जी जी एम एस टीचर सर।
अच्छा, रेगुलर हैं गेस्ट हैं?
जी रेगुलर हैं सर।
रेगुलर हैं।
जी।
कब से आप शिक्षक हैं?
अभी सर तीस अप्रैल दो हज़ार तेईस से हैं सर।
आ, मतलब एक वर्ष पहले अभी हाल ही में है ना?
एक वर्ष हो गया जी। जी जी हाल ही में अभी पता।
अच्छा, किस विषय के हैं आप?
सर हम सब्जेक्ट इंग्लिश के हैं सर।
इंग्लिश के हैं आप।
जी जी।
यदि माना जाए कि एक वर्ष पूरा होने को है, ठीक है, आपका बर्थ प्लेस क्या है?
जी। बर्थ प्लेस है सर गांव पड़ता है सलैया सर।
सलैया कमर जी के पास जो है।
जी जी कमर जी के पास।
अच्छा, कितना अनुभव आप प्राप्त किए अभी तक?
जी जी। अभी सर लेटेस्ट में यहाँ के प्रशिक्षण के दौरान अभी प्रशिक्षण के दौरान कुछ चीज़ें टेक्निकल कुछ चीज़ें मिली हैं आउटकम निकल के आया है।
हम्म। हम्म।
कुछ साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट मिला है जो बच्चों को आउटकम धीरे धीरे करके निकलेगा।
हम्म।
जैसे बच्चे हमारे थोड़ा सा कमज़ोर हैं मैं मानता हूँ ख़ास तौर पे इंग्लिश में जो लर्निंग और रीडिंग काफ़ी प्रॉब्लम्स है।
हम्म।
तो यहाँ की जो बेस नॉलेज दिया जा रहा है तो कुछ चीज़ें ठीक है ताकि उनमें जो क्रिएटिव डेवलपमेंट हो जो स्किल डेवलपमेंट हो तो ये चीज़ें टीचर के माध्यम से जो दिया जाएगा वो एक पॉजिटिव होगा। धीरे धीरे बच्चों में कहीं न कहीं इम्प्रूवमेंट होगा सर।
अक्सर ये कहा जाता है कि जो रूरल क्षेत्र के बच्चे होते हैं पठन पाठन में काफ़ी बैक होते हैं और जो अर्बन क्षेत्र के होते हैं वो काफ़ी एडवांस होते हैं।
जी जी। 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 जी जी।
इन दोनों में आप क्या कंपैरिजन देखते हैं?
काफ़ी सर लॉट ऑफ डिफरेंस है सर। अर्बन एरिया के उसमें क्या है कि थोड़ा सा उनमें जो क्रिएटिव है थोड़ा सा जो घर का एक माहौल है मतलब जो सराउंडिंग एक माहौल मतलब फैमिलियर है फैमिली कह सकते हैं तो कहीं में कहीं अवेयर है सर।
हम्म हम्म हम्म।
और यदि गांव से बिलोंग करते हैं बच्चे तो थोड़ा अवेयरनेस की कमी है और ख़ास तौर पे जो उनकी फैकल्टी है जो सुविधाएं हैं वो भी मौलिक तरीके से थोड़ा सा कम है लो है और इस वजह से उनमें विकास धीरे जो हो रहा है तो धीरे धीरे क्रम से हो रहा है। तो हम कह सकते हैं कि slow and steady wins the race धीरे धीरे कहीं में कहीं व्यक्ति आगे आएगा और धीरे धीरे करके कवर करेंगे जैसा भी है। मतलब एक जैसा माहौल प्लेटफॉर्म मिला है धीरे धीरे बच्चा कवर करेगा और हम लोग भी मतलब इम्प्रूव करने में काफ़ी सहयोग कर रहे हैं जैसा भी हम लोगों को एक प्लेटफॉर्म मिला हुआ है उसके हिसाब से चल रहा है सर।
बच्चों के लिए कोई संदेश?
बच्चों के लिए यही कहेंगे कि मतलब ख़ास तौर पे पेरेंट्स उनका काफ़ी सहयोग करें और एक सिंपैथेटिकली लें सर मतलब जैसा उनको एक माहौल मिलना चाहिए उस तरह के माहौल में रहें और घर में मम्मी पापा भी काफ़ी उनका सहयोग करें जैसा भी उनको चाहिए जैसा भी माहौल दे मिलना चाहिए, एक ऐसा पॉजिटिव माहौल मिले, मतलब उनके अंदर से एक निगेटिव ना हो सर, एक पॉजिटिव माहौल हो, यही सब चीज़ें हैं। और एक टीचर होने के नाते हमें हम यही कहेंगे कि सीखना और सिखाना तो यही चीज़ मेन चीज़ है, पर एक शिक्षक होने के नाते एक पॉजिटिव मैसेज विद्यालय में एक हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड में रहे ताकि विद्यालय के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित हो सके sir.
Thank you.
Thank you sir. Okay.
निश्चित तौर पर अभी आपने सुना कि इन शिक्षकों को जो प्रशिक्षण देने का कार्य कर रहे हैं हमारे शुक्ला जी, इनका भी कथन आपने सुना है और जो शिक्षक यहाँ पर प्रशिक्षण ले रहे हैं उनका भी कथन आपने सुना है। तो कहीं न कहीं यह शिक्षक जाके जब शाला में बच्चों को पढ़ाएंगे तो उनका भविष्य सुदृढ़ होगा, सुखमय होगा। यानी यह कहा जाए कि यही शिक्षक भारत भाग्य विधाता होंगे जो कर्णधार विद्यालय में पढ़ने के लिए आते हैं, आने वाले समय में भारत की विकास की और भारत के उत्थान की वो नींव रखेंगे। तो इन शिक्षकों के लिए और ऐसे मास्टर ट्रेनर के लिए दो पंक्ति है कि कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं हो सकता, कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। यह हमारी पंक्ति शुक्ला जी के लिए और समस्त शिक्षकों के लिए समर्पित है जो आने वाले समय में जाकर बच्चों को क्लास में पढ़ाएंगे। धन्यवाद।